Hello guys, welcome back to my YouTube channel Imran learning classes. Okay, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे, इंडियाज़ के number one learning platform Imran learning classes में स्वागत है। ओके, तो आज की अगर हम इस वीडियो की बात करें तो आज की इस वीडियो में मैं present perfect continuous tense का इंट्रोगेटिव और डबल इंट्रोगेटिव पार्ट को मैं क्लियर करने वाला हूँ, कंटिन्यू करने वाला हूँ। ओके, तो अगर हम आज की इस अगर हम लास्ट वीडियो की बात करें तो उसमें मैंने बताया था, जस्ट मैंने लास्ट वीडियो में मैंने दिया था present perfect continuous tense का अफर्मेटिव और नेगेटिव पार्ट दिया था। ओके, तो आज की अगर हम इस वीडियो की बात करें तो आज की इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ डबल इंट्रोगेटिव और डबल इंट्रोगेटिव। तो इसके लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। अब चैनल के ऊपर जो बच्चे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियो को और भी देखने के लिए। ओके, और साथ में इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक और हम देखते हैं हमारा टॉपिक क्या है। ओके, तो मैंने जैसा कि मैंने बोला अभी अभी present perfect tense, तो आप लोग लिख सकते हो ऊपर क्या मैंने बोला, present perfect continuous tense का इंट्रोगेटिव और डबल इंट्रोगेटिव। तो लिखिएगा I N T E double R G O G A T I V E, interrogative, यहाँ पर पार्ट लिख सकते हो P A R T. Okay, अभी मैं सबसे पहले क्या है इंट्रोगेटिव पार्ट को डिस्कस करने वाला हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था present perfect continuous tense का ही अफर्मेटिव और नेगेटिव को। अगर उस वीडियो को नहीं देखा, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, जरूर जाकर देख लेना। वो बेसिक पार्ट है present perfect continuous tense का, अफर्मेटिव और नेगेटिव। ओके, तो आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा इंट्रोगेटिव और डबल इंट्रोगेटिव। तो चलिए ज़्यादा नहीं और स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक पे सीधे चलते हैं। ओके, जैसा कि मैंने कहा इंट्रोगेटिव, और इसकी मैंने आइडेंटिफिकेशन बहुत अच्छे से क्लियर किया है, उस वीडियो को जरूर जाकर देख लेना, अच्छे से आप लोगों को समझने में इसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी, कोई डाउट नहीं आएगा। ओके, कोई डाउट नहीं रहेगा। और वैसे भी मैं डिस्कस कर रहा हूँ, फिर से एक बार देख लीजिएगा। Present perfect continuous tense की अगर हम आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो इसमें क्या रहा है, रही है, रहे हैं, लास्ट में क्या दिया होगा, वर्ब के लास्ट में दिया होगा, प्लस क्या है, टाइम दिया होगा इसी के साथ में, क्या है, समय भी दिया होगा इसी के साथ साथ। तो हमारा कौन सा सेंटेंस होगा, present perfect continuous tense. Okay, तो यहाँ पर इतना ध्यान रखने वाली बात है, रहा है, क्योंकि इसलिए मैं बोला present perfect tense में भी सेम यही प्रोसेस है, रहा है, रही है, रहे हैं। बट यहाँ पर क्या है, रहा है, रही है, रहे हैं तो होगा ही, क्या है, प्लस क्या है, टाइम दिया होगा, समय दिया होगा, समय की बात होगी। तो हमारा कौन सा सेंटेंस होगा, present perfect continuous tense का intro present perfect continuous tense होगा। इतनी बात क्लियर है, यहाँ तक कोई डाउट तो है नहीं आप लोगों को। तो चलिए अपने टॉपिक पर चलते हैं। ओके, तो मैंने कहा आइडेंटिफिकेशन तो क्लियर है सब लोगों को। अब चलिए हम इसकी स्ट्रक्चर देखते हैं जिससे हम सेंटेंस ट्रांसलेट करते हैं, इस जिसके अकॉर्डिंग क्या हम लोग सेंटेंस बनाते हैं, ट्रांसलेट करते हैं। तो उसको पहले हम स्ट्रक्चर को डिस्कस करते हैं। जैसा कि मैंने कहा इंट्रोगेटिव पार्ट की, ओके। तो इंट्रोगेटिव की स्ट्रक्चर फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं, ओके। मैंने क्या कहा था इंट्रोगेटिव, तो first of all we will write has और have, H A V E, okay. Then we will write subject, okay, S U B J E C T आप लोग लिख सकते हो, okay. Has have then subject, then क्या लिखेंगे, बीन लिखेंगे, B double E N, okay, been लिख देंगे। देन क्या लिखेंगे, देन लिखेंगे मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म। मेन वर्ब में जो क्या है, जो आईएनजी, जो वर्ब है उसमें आईएनजी फॉर्म, ओके, वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखेंगे। देन क्या लिखेंगे, ऑब्जेक्ट लिख देंगे, O B J E C T आप लोग लिख सकते हो इतना, ओके, ऑब्जेक्ट। देन क्या लिखेंगे, सिंस और फॉर, सिंस और फॉर लिख सकते हो, S I N S C E, S I N C E, since और फॉर, ठीक है, अकॉर्डिंग टू यहाँ पर टाइम, ठीक है, टाइम के अकॉर्डिंग, टाइम अगर सर्टेन होगा तो हम क्या यूज करेंगे, सिंस यूज करेंगे। अगर वहीं पर टाइम की अनसर्टेन की बात हो रही होगी तो क्या हम फॉर का यूज करेंगे। इतनी बात क्लियर है। फर्स्ट वीडियो में भी मैं अच्छे से बताया था और इस वीडियो में भी मैंने बता दिया, डिस्कस कर दिया। मैं थोड़ा रिवाइज करवा देता हूँ चीज़ों को, अगर जिन बच्चों ने हो सकता है बाय द वे मिस हो गई हो बैक वीडियो, तो आप लोगों को क्या है रिवाइज थोड़ा बहुत करवा देता हूँ, जिससे आप लोगों को कोई दिक्कत ना रहे वीडियो में अगर जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है, समझने में। तो मैंने क्या कहा, सिंस और फॉर, देन क्या है टाइम लिख देंगे, जो भी हमारा टाइम दिया होगा। उसके बाद क्या है हमारा क्वेश्चन मार्क, इसको तो बहुत ध्यान से यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि यही इसमें मेन रोल प्ले करता है, ठीक है, क्योंकि क्या है इंट्रोगेटिव पार्ट हो गया तो इसमें सेंटेंस अगर दिया होगा तो सबसे ज़्यादा क्या है प्रश्नवाचक चिन्ह का ही मेन मुद्दा इसमें है, प्रश्न क्वेश्चन मार्क का ही ज़्यादा सा ज़्यादा इसमें यूजिंग इसमें मान्य है, ठीक है, तो इसको बहुत ध्यान रखना है, ओके। तो अब चलिए हम इसी का एग्जाम्पल लेते हैं। अगर नहीं क्लियर है तो मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल हैज और हैव लिखेंगे, देन क्या लिखेंगे subject, we will write subject, then been लिखेंगे, क्या लिखेंगे B double E N been, then we will write main जो वर्ब है उसकी आईएनजी फॉर्म, जो main verb ING form of the verb, then क्या लिखेंगे ऑब्जेक्ट, देन क्या लिखेंगे सिंस और फॉर, देन क्या लिखेंगे टाइम, देन क्या लिखेंगे क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। इतनी बात क्लियर है सब लोगों को? कोई डाउट, एनी क्वेरीज यू have? Okay, if you have any queries, any question, then you can ask, okay, then you can comment, okay, नीचे in comment box, okay, then you can comment in comment box, okay. इतनी बात क्लियर है? तो चलिए अब हम एग्जाम्पल देखते हैं, ओके, ज़्यादा नहीं। तो मैंने क्या कहा एग्जाम्पल के लिए, जैसे I had I have spoke, okay, जैसे मैंने क्या बोला इंग्लिश में कोई एग्जाम्पल, तो जैसे मैंने बोला एग्जाम्पल मैं चेक कर लेता हूँ, एक बार देख लेता हूँ, एग्जाम्पल ध्यान नहीं आता है ना टाइम से। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने बोला क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को बना रहा होगा, तो आप लोग लिखिएगा क्या, मैं बोल रहा हूँ लिखिए आप लोग क्या, क्या वह प्रातःकाल, क्या वह प्रातःकाल, मैं बोल रहा हूँ लिख सकते हो क्या, क्या वह प्रातःकाल से, प्रातःकाल इस चित्र को मतलब सुबह सुबह, ओके, प्रातःकाल का क्या मतलब सुबह time, in morning time, okay, क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को, इस चित्र को बना रहा होगा, यही है, यस, या बनी रही है, बना रही है, ओके, सॉरी बना रहा, बना रहा होगा मैंने कह दिया, बना रहा है, ओके, या बना रही है, ओके, होगा नहीं होगा, गा गी गे नहीं होगा इसमें, ओके, यहाँ पर यही ध्यान रखने वाली बात है, मिस्टेक हो गया मुझसे, ठीक है, सॉरी इसके लिए। मैंने क्या कहा, क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को बना रहा है, या क्या वह इस क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को बना रही है, एक ही बात है, ओके। और थोड़ा फेल मेल और फीमेल के लिए आप लोगों को देख लेना। तो मैंने मेल के लिए दिया हुआ है क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को बना रहा। तो how to speak in English this sentence, how to translate in English this sentence, this sentence, okay, इस सेंटेंस को हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे और कैसे इसको क्या है ट्रांसलेट कर सकते हैं इंग्लिश में, तो उसको आप लोगों को बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। इस पर ध्यान दीजिएगा, बस थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आप लोगों को सब समझ में आएगा, ओके, इतना गारंटी है कि आप लोगों को उम्मीद करते हैं सब समझ में आएगा, ओके। तो मैंने क्या कहा, फर्स्ट ऑफ ऑल अब इसको बनाने के पहले फर्स्ट ऑफ ऑल स्ट्रक्चर पर चलते हैं, ओके। तो स्ट्रक्चर के अगर हम बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, हैज़ और हैव. तो यहाँ पर क्या है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट यूज करेंगे हैज़ और हैव. तो सब्जेक्ट हमारा कौन सा है, वह, वह क्या है, सिंगुलर है, एक वचन, तो वहाँ के सिंगुलर के सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए क्या यूज करेंगे, हैज़ यूज करेंगे, H A S has use करेंगे, ओके। हैज़ यूज कर दिया मैंने, एक क्या है तो वह, उसके बाद क्या है सब्जेक्ट, तो हम यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है वह, वह की इंग्लिश मीनिंग ही मैं लिख दूंगा, ओके, क्योंकि क्या है मेल है और वह है, वह के मेल के मतलब वह है जो, और पर्सन मेल के लिए क्या यूज करेंगे, ही यूज करते हैं, ठीक है। अगर यहीं पर फीमेल होती मतलब लेडीज़ के लिए, तो यहाँ पर क्या है फीमेल के लिए यूज करते हैं, सी यूज करते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ पर हम सी को नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर मेल की बात हो रही है, ठीक है, लड़के की बात हो रही है, ठीक है, या आदमी की बात हो रही है, पर्सन की। क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को बना रहा है, तो लड़के की बात हो रही है या व्यक्ति की, ठीक है। तो हैज ही, देन क्या लिखेंगे, बीन लिखेंगे। क्या लिखेंगे, बीन। मैंने सब्जेक्ट भी लिख दिया, उसके बाद क्या है बीन, तो मैं यहाँ पे बीन लिख दिया, ओके। देन क्या है मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म, जो वर्ब है उसकी आईएनजी फॉर्म। वर्ब इसमें क्या है बनाना, क्या बनाना, चित्र बनाना। तो चित्र बनाने के लिए स्टूडेंट हम क्या यूज कर सकते हैं, ड्रा यूज कर सकते हैं। क्या यूज करेंगे, draw, D R A W, draw means क्या होता है, चित्र बनाने के लिए हम ड्रा यूज करेंगे, ओके। और अगर हम इसके नेक्स्ट मीनिंग की बात करें तो यहाँ पर एक मीनिंग और यूज कर सकते हैं, क्या, पेंट भी यूज कर सकते हैं। क्या यूज करेंगे, पेंट भी बोल सकते हैं, ओके। कहते हैं पेंटिंग करना, ओके, तो पेंट भी बोल सकते हैं, एक ही बात है, P A I N T, paint means क्या, चित्र बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो हम यहाँ पर क्या यूज करने वाले हैं, ड्रा यूज करेंगे, या आप लोग पेंट भी यूज कर सकते हो। तो हम यहाँ पर ड्रा लिख रहे हैं, डी आर ए डब्ल्यू, तो ड्रा में I N G जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, ड्राइंग, ओके। तो he has, sorry has he been drawing, इतनी हो गई, मेन वर्ब के एनजी फॉर्म लिख दी। उसके बाद क्या है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या है, इस चित्र को ना क्या बना रहे भाई, चित्र को बनाए तो चित्र क्या है इसमें, ऑब्जेक्ट है, तो ड्राइंग द फिगर कह सकते हो, फिगर में चित्र होता है, बट यहाँ पर क्या है, पिक्चर कहेंगे। ओके, पिक्चर कह सकते हो, P I C T U R E, एक ही बात है, ठीक है, पिक्चर या कह सकते हो फिगर। ओके, तो यहाँ पर पिक्चर मैंने लिख दिया, आप भी लिख सकते हो, ड्रा वो मैंने क्या कहा, फिगर भी आप लोग लिख सकते हो। तो ओके, तो मैंने क्या कहा, पिक्चर लिखा, ऑब्जेक्ट लिख दिया, उसके बाद क्या है, सिंस और फॉर, तो अकॉर्डिंग टू टाइम, टाइम इसमें देखिएगा क्या वह प्रातः काल, प्रातः काल का मतलब है, मतलब इन मॉर्निंग टाइम, सुबह सुबह। तो क्या है टाइम, एक बार ध्यान से फिर से पढ़िए, क्या वह प्रातः काल इस चित्र को बना रही होगी, क्या वह प्रातः काल, तो मतलब टाइम निश्चित है सुबह से, भाई टाइम तो इसमें निश्चित है ना, क्योंकि सुबह से, तो टाइम निश्चित है सुबह से, तो यहाँ पर क्या यूज करेंगे, सिंस यूज करेंगे। टाइम क्या है, सर्टेन है, तो इसलिए हम यहाँ पर सिंस यूज कर देंगे। Has he been drawing the picture, since use किया, सिंस और फॉर में से एक यूज हो गया हमारा, सिंस यूज करेंगे, इतना कंफर्म है क्योंकि time is certain, that's why we will use, that's why we use क्या, सिंस यूज करेंगे। ओके, इतनी बात क्लियर है सब लोगों को। सिंस के बाद क्या है, टाइम, तो टाइम हम यहाँ पे टाइम की अगर हम बात करें तो इसमें क्या है, कितने टाइम की अगर बात करें तो टाइम इसमें क्या है, प्रातः काल की बात हो रही तो ना, तो in morning time, in morning time, M I N in M O R N I N G M O R N I N G morning time T I M E. Okay, लिख सकते हो, कोई नहीं, थोड़ा सा बाहर उससे वॉइस आ रही है इसके लिए सॉरी। ओके, टाइम हो गया इन मॉर्निंग टाइम। ओके, इतनी बात क्लियर है, यही है, यस, टाइम नहीं, ओके, क्योंकि प्रातः काल की पूरी मैंने मीनिंग लिख दी, मॉर्निंग ही होते, टाइम इसमें कहाँ से आ गया भाई, तो मॉर्निंग की मॉर्निंग मतलब प्रातः काल की क्या, सुबह सुबह ना, तो मॉर्निंग, बस सिंपली टाइम की यहाँ पर क्या क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। फाइनली हमारा सेंटेंस का क्या से निकला, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर सेंटेंस हमारा निकला, क्या वह प्रातः इस चित्र को बना रहा है, तो कैसे बोलेंगे, has he been drawing this picture since morning. Okay, क्या है, यही है, यस, सिंस इन मॉर्निंग, सुबह से। Okay, has he been drawing the picture since in morning, वह क्या है, क्या वह प्रातःकाल इस चित्र को बना रहा है या बना रही है, तो यहाँ पर सी यूज करेंगे, बना रही है फीमेल के लिए। ओके, यहाँ पर मैंने फेम मेल के लिए दिया तो मैं यहाँ पर ही यूज किया वह। ओके, इतना यहाँ पर क्लियर है, फर्स्ट एग्जाम्पल आप लोगों का क्लियर है। तो उम्मीद करता हूँ present perfect continuous tense का अगर जो मैंने ये इंट्रोगेटिव बताया, उम्मीद करता हूँ प्रश्नवाचक ये जो वाक्य बताया आप लोगों को समझ में आ गया हो। इसमें कोई दिक्कत हो तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। ओके, वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग नहीं करेंगे और एग्जाम्पल मैंने दिया, आप, आप अब आप क्या है, आप लोगों को एक अपने आप से या दो जो कुछ भी एक दो सेंटेंस अपने आप से क्या ट्राई करना है खुद से, इसी के इसी पर बेस होकर, इसी के अकॉर्डिंग, इसी कंडीशन का यूज करके, मतलब हमारे कहने का मतलब है इसी स्ट्रक्चर को यूज करके और इंट्रोगेटिव सेंटेंस को लेकर, ठीक है। अपने आप से ट्राई करना है, ट्राई योर सेल्फ, ओके। तो इतनी बात क्लियर है। तो अब मैं वीडियो को थोड़ा पॉज करता हूँ, अगर ये स्क्रीनशॉट नहीं लिया तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि मैं इसको रफ करके और मैं क्या डिस्कस करूँगा, इंट्रोगेटिव, डबल इंट्रोगेटिव पार्ट, क्योंकि इंट्रोगेटिव तो मैंने डिस्कस कर दिया, okay, I had discuss interrogative part, but now क्या है, अब मैं क्या बताने जा रहा हूँ, डबल इंट्रोगेटिव, ओके। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा फटाफट, स्क्रीनशॉट इसका ले लिया, ले लिया, नहीं लिया तो लीजिए फटाफट। चलिए मैं इसको अब वीडियो पॉज करता हूँ, अब मैं लिखूंगा डबल इंट्रोगेटिव, ओके। तो वीडियो पॉज करता हूँ, ओके गाइस। तो आप लोग, तो गाइस चलिए मैंने रफ कर लिया जो रफ करना था, ओके। अब मैं चलता हूँ, जैसा कि मैंने कहा अभी अभी बोला था डबल इंट्रोगेटिव पर चलने वाला हूँ, ओके। तो यहाँ पर हम डबल इंट्रोगेटिव की अगर हम बात करें तो डबल इंट्रोगेटिव में क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या क्वेश्चन वर्ड यूज करते हैं, we always use question word first of all, okay. सबसे पहले क्या है, क्वेश्चन वर्ड को यूज करेंगे, जो हमारा क्वेश्चन वर्ड दिया होगा, ओके, उसको लिखेंगे। बाकी सब प्रोसेस हमारा वही रहेगा जो हमारा इंट्रोगेटिव में था। देखिए इसमें कुछ और तो चेंजेस किया नहीं, बस क्या है क्वेश्चन वर्ड को सबसे पहले लिखेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, ओके, सबसे पहले। तो उसके बाद क्या है, हैज और have, subject been, then main verb की आईएनजी फॉर्म, ऑब्जेक्ट, then since और फॉर, देन क्या है टाइम, उस जो दिया होगा उसके बाद क्या है क्वेश्चन वर्ड, वही है, केवल इसको मैंने क्वेश्चन वर्ड इसमें ऐड किया, क्योंकि क्वेश्चन वर्ड जब दिया होगा तो उसको हम सबसे पहले लिखेंगे, बाकी सब सेम प्रोसेस, ओके। तो अब चलिए हम इसका यूज करके एग्जाम्पल देखते हैं, ओके, एग्जाम्पल देखते हैं, ओके, जिससे आप लोगों को क्लियर हो जाए, कोई दिक्कत नहीं। स्ट्रक्चर में कोई तो दिक्कत है नहीं, सेम वही है, बस क्वेश्चन वर्ड को सबसे पहले लिखना होगा। क्वेश्चन वर्ड तो जानते हो यही होते हैं, क्यों, कब, कहाँ, कैसे, यही सब क्या क्वेश्चन होते हैं। व्हाट, व्हेन, वेल, विल या हाउ, कैसे, मतलब ठीक है। तो ये जितने होते हैं ये हमारे कौन से होते हैं, क्वेश्चन वर्ड होते हैं, ठीक है। तो ये हमारे सब क्वेश्चन वर्ड होते हैं, तो इन्हीं को जो भी हिंदी में दिया होगा उसको सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड की इंग्लिश मीनिंग लिखेंगे, ठीक है, क्वेश्चन वर्ड लिखेंगे, ठीक है। इतनी बात क्लियर है, उम्मीद करता हूँ क्लियर है, ठीक है। सेम वही प्रोसेस है। चलिए अब हम स्ट्रक्चर एग्जांपल देखते हैं इसी का, ओके। जैसे मैंने बोला तुम तीन बजे से कहाँ झाड़ू लगा रहे हो, या तुम तीन बजे से कहाँ झाड़ू मार रहे हो, मतलब झाड़ू लगा रहे हो, ठीक है, वही बात है, झाड़ू कर रहे हो, एक ही बात है, ठीक है। तो लिखिएगा, मैं मैंने बोला तुम, लिखिए मैं बोल रहा हूँ तुम तीन बजे से, तुम तीन बजे से कहाँ झाड़ू, लिखिएगा मैं बोल भी रहा हूँ कि तुम तीन बजे से कहाँ झाड़ू मार रहे हो या लगा रहे हो, एक ही बात है, ठीक है, या कर रहे हो काम, मतलब झाड़ू झाड़ू करना मतलब लगाना, अप्लाई, वही बात हो गई, ठीक है। तो तुम तीन बजे से कहाँ झाड़ू मार रहे हो कह सकते हो, ओके, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क रहेगा। इतनी बात क्लियर है। तो अब हम चलिए इसको कैसे बनाएंगे इंग्लिश में वो देखते हैं, ठीक है। How to speak, how to translate in English this sentence. Okay, तो चलिए इसको ध्यान से देखते हैं इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करें, करते हैं, ओके, कर, कैसे कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिए एकदम। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्या कहा, इसको स्ट्रक्चर पे जाना। स्ट्रक्चर में क्या लिखा हुआ, first of all question word. तो क्वेश्चन वर्ड क्या है इसमें, कहाँ, यही तो है क्वेश्चन वर्ड, यही ना है गाइस। उम्मीद करता हूँ सबको पता है, मैंने अभी अभी पहले भी बताया कि क्वेश्चन वर्ड कब और कहाँ, कैसे, क्या, क्या और क्या, कब, कहाँ, कैसे, ठीक है। ये हमारे सब क्या क्वेश्चन वर्ड्स होते हैं, जितने भी होते हैं ये क्या क्वेश्चन वर्ड सब होते हैं। तो क्वेश्चन वर्ड की क्या है, कहाँ, कहाँ की इंग्लिश मीनिंग क्या होती है guys, where, W H E R E, where means कहाँ, ठीक है, या जहाँ कह सकते हो। तो वेयर मीन्स क्या होता है, कहाँ। तो मैंने question word first of all लिख लिया। उसके बाद क्या हैज और हैव. तो हैज यहाँ पर क्या सब्जेक्ट तुम, तुम की इंग्लिश मीनिंग you होगी। तो अगर हम इसकी सब्जेक्ट की बात करें तो सब्जेक्ट is क्या है, सब्जेक्ट is plural, subject क्या है, प्लरल है, बहुवचन है। तो यहाँ पर क्या यूज करेंगे, हैव यूज करेंगे। तो हम हैव यूज करेंगे, वेयर you have, then क्या मैंने हैव यूज कर लिया। उसके बाद क्या है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट इसमें क्या है, सॉरी गाइस मैंने सब्जेक्ट पहले लिख दिया, सॉरी इसके लिए। वेयर मैंने यूज़ किया, उसके बाद हैज और हैव यूज होगा, तो मैंने हैव यूज किया। क्यों, क्योंकि सब्जेक्ट is क्या प्लरल, ओके, तो that's why we will use क्या हैव यूज करेंगे, ठीक है, that's why we will use have, okay. इतनी बात क्लियर है, क्योंकि क्या है इसमें हिंदी में, हिंदी में मैं बोल रहा हूँ देखिएगा, इसलिए मैंने यूज किया हैव को, क्योंकि क्या है इसमें सब्जेक्ट क्या है प्लरल है, बहुवचन है, इसलिए मैंने हैव का यूज किया। तो सॉरी थोड़ा इधर लिखता हूँ, थोड़ा इस साइड बढ़ाकर, क्योंकि जगह थोड़ा प्लेस ज़्यादा था, ओके। तो वेयर हैव देन क्या सब्जेक्ट क्या है यू, तो मैंने यू लिख दिया। उसके बाद क्या मैंने सब्जेक्ट भी लिख दिया यू, यहाँ पर लिखा था उसके लिए सॉरी मैंने रफ कर दिया, अब लिखा है वेयर हैव देन सब्जेक्ट लिखा you, where have you then क्या है बीन, तो हम यहाँ पे बीन लिख देंगे। देन क्या है मेन वर्ब की आईएनजी फॉर्म, मेन वर्ब क्या है इसमें झाड़ू मारना, झाड़ू मारने के लिए क्या यूज करेंगे गाइस बोलिएगा, स्वीपिंग। क्या यूज करेंगे स्वीपिंग। स्वीपिंग मीन्स क्या होता है झाड़ू मारना या झाड़ू करना, पोछा, झाड़ू, झाड़ू या पोछा करने के लिए क्या यूज करेंगे sweeping, S W double E P I N G, sweeping means क्या होता है झाड़ू लगाना या करना, एक ही बात होती है, ठीक है। तो उसके लिए क्या यूज करेंगे गाइस, क्या मीनिंग होती है sweeping, S W double E P I N G, sweeping means होता है झाड़ू लगाना। यहाँ पर स्वीपिंग मैंने लिख दिया, इसके हिंदी मीनिंग आगे लिख लीजिएगा, झाड़ू करना या झाड़ू मारना या झाड़ू लगाना, ठीक है, एक ही बात है। तो वेयर यू हैव बीन, मैं वर्ब हम यहाँ पे लिखेंगे क्या है झाड़ू मारना की मैंने अभी अभी बताया स्वीपिंग, एस डब्ल्यू डबल ई और आई एन जी जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा sweeping, S W double E P I N G sweeping. Then क्या है ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या है झाड़ू, झाड़ू की, झाड़ू की पूरी वर्ब ही वर्ब मतलब स्वीपिंग मीन्स क्या है पूरा होता है झाड़ू मारना, तो मैंने यूज कर दिया, ओके।
स्वीपिंग। उसके बाद मैंने ऑब्जेक्ट क्या है, स्वीपिंग मार मतलब झाड़ू मारना, तो झाड़ू ऑब्जेक्ट था तो वर्ब में ही आ गया ऑब्जेक्ट, तो मैंने लिख दिया where you have been sweeping. Then क्या है सिंस और फॉर, तो सिंस तीन बजे से, मतलब तुम तीन बजे से, टाइम निश्चित है, सर्टेन है, तो यहाँ पर क्या यूज करेंगे since, S I N C E, since use करेंगे। Where have you been sweeping since, time क्या है, अगर हम इसके में फिर क्या है टाइम, देन क्या लिखा हुआ है टाइम, टाइम की इंग्लिश में टाइम, टाइम की अगर हम इसमें बात करें तो टाइम क्या है तीन बजे से, तो क्या लिखेंगे three o'clock, three o'clock. Three की मीनिंग लिखिएगा T H R double E three o'clock. Sorry voice थोड़ा बाहर से आ रही है भैया की थोड़ी तबीयत नहीं सही इसलिए, ओके, उसके लिए सॉरी, वो बार बार कर रहा है उसके लिए वॉइस आ रही है इसलिए, ओके। तो तीन बजे से क्या है थ्री ओ क्लॉक। तो फाइनली हमारा सेंटेंस क्या गाइस निकला, where have you been sweeping since three o'clock, तुम तीन बजे से कहाँ झाड़ू लगा रहे हो या कहाँ मार रहे हो, एक ही बात है, ठीक है। अब गाइस ये स्वीपिंग में झाड़ू मारना या झाड़ू करना एक ही बात, झाड़ू लगाना भी कह सकते हो, ठीक है। तो इसको आप लोगों को ध्यान रखना है, ये वर्ब है। और दूसरी बात झाड़ू मारना आप लोग डेली के डेली घर में यूज करते हो, फर्स्ट ऑफ ऑल घर की सफाई करते हो, झाड़ू करते हो, लगाते हो, पोछा करते हो, तो उसके लिए स्वीपिंग मैंने बताया, इसको आप लोगों को याद लग, याद रखना है, लर्न रखना होगा, इसको अच्छे से एक दो बार लर्न कर लेना है, इसको डेली यूज करते हो इसलिए बोल रहा हूँ, ओके। तो आज की इस वीडियो में गाइस इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे जल्दी ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। को वीडियो को लाइक करना, चैनल को जो भी बच्चे पहली बार आए चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना इसी तरीके से और आगे आने वाली वीडियो को देखने के लिए, ओके। और साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना, ओके। तो चलिए मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.